Chemistry, welcome to our channel chemistry wizard. आज के हम इस वीडियो में chemistry honours paper 5 question bank solution 2019 का देखेंगे, जो कि Lnmu का क्वेश्चन बैंक है। सो यदि आप मेरे चैनल chemistry wizard पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पे chemistry honours part 1, part 2 और पार्ट 3 के वीडियोज़ को बनाता रहता हूं, साथ ही साथ क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड करवाता हूं। सो यदि आपको क्वेश्चन बैंक चाहिए तो आप हमारे क्वेश्चन बैंक का सोल्यूशन चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे व्हाट्सएप पे संपर्क करके प्राप्त कर सकते हैं सिक्सटी फाइव रुपये पर पेपर के हिसाब से। तो बहरहाल अभी देखिए क्वेश्चन बैंक 2019 का पहला क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं एक्सप्लेन करने वाला। फिजिकल एब्जॉर्प्शन is exothermic होता है, उसको एक्सप्लेन करना है। तो देखिए हम लोग जानते हैं, we know that del G equal to del H minus T del S. देखिए अभी हम लोग सिंपली आपको डिस्क्राइब कर रहे हैं, क्वेश्चन को समझाएंगे नहीं क्योंकि समझाने का वक्त नहीं है अभी, है ना। समझा चुके हैं हम पार्टिकुलर वीडियो में, छोटे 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 खंडों में बांटकर हम समझा चुके हैं। तो इसमें सिर्फ हम लोग आपको क्वेश्चन से रूबरू करवाएंगे, उसके आंसर से रूबरू करवाएंगे। तो यही देखिए डेल जी बराबर del H minus T del S, del H, यदि डेल एच निगेटिव होता है तो डेल जी बराबर भी निगेटिव होगा। That is del H जो है equal to greater than equal to T del S है। इसीलिए in physical absorption there is always decrease in residual unbalance force on the surface, this result there is decrease in surface energy which appears as heat, hence physical absorption is exothermic reaction. हम लोग जानते हैं कि गिब्स इक्वेशन में del G equal to del H, del H minus T del S, तो अगर डेल जी का मान अगर डेल एच का मान निगेटिव होता है तो डेल जी भी निगेटिव हो जाता है, इसीलिए डेल एच जो होता है वो greater than equal to T del S होता है, है ना। अब देखिए quantum yield of photochemical, quantum yield of photochemical combination of hydrogen chlorine is very high. देखिए इसके पीछे रीजन को समझिए कि हाइड्रोजन और क्लोरीन के क्वांटम यील्ड जो होता है वह बहुत ज़्यादा होता है, क्यों होता है उसके रीजन को जाने। तो देखिए पहले हम लोग जानेंगे क्वांटम यील्ड किस पे वेरी करता है। तो देखिए यहाँ quantum yield, we know that quantum yield is number of moles converted into product and divided by absorbed quanta. हम लोग जानते हैं कि क्वांटम यील्ड जिसको हम लोग फाइव के द्वारा डिनोट करते हैं वो होता है number of moles converted into product but absorb photon या क्वांटा। इसी को हम लोग बोल सकते हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं कि quantum yield is equal to rate of reaction by upon absorbed Einstein. तो quantum yield of photochemical reaction is high due to following reason. Chain reaction, अब हाइड्रोजन और क्लोरीन में क्या होता है, चेन रिएक्शन हो जाता है, मोर देन वन रिएक्शन को ही बोलते हैं चेन रिएक्शन, तो इसी कारण होता है। पहला रीजन तो यह है। दूसरा, reactive molecules gives energy to another molecule, और रिएक्टिव मॉलिक्यूल जो होता है दूसरे मॉलिक्यूल को एनर्जी देता है, इस कारण भी होता है। एक्साइटेड मॉलिक्यूल गेट डिकम्पोज और डिसइंटीग्रेट, एक्साइटेड मॉलिक्यूल जो होता है वो गेट डिकम्पोज होता है या डिसइंटीग्रेट हो जाता है ना। Chemical combination of hydrogen and chlorine has chain reaction and following all above rules, hence hydrogen and chlorine has high quantum yield. I hope कि आपको ये समझ में आया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि dipole moment of benzene is zero. तो डाइपोल मोमेंट जो होता है वो बेंजीन का जीरो होता है, वो क्यों होता है उसके रीजन को जानिए। देखिए यहाँ ये बेंजीन रिंग है, यहाँ ये सी सिक्स एच सिक्स होता है ना, तो यहाँ देखिए डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस है, यहाँ डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस है, यहाँ डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस। तो देखिए the benzene formula, the molecular formula of benzene is six six H six. In this ring there are every delta plus is neutralized by delta minus, so there will be no resultant and there will be no dipole moment between them, so hence dipole moment of benzene is zero. कहता है कि डाइपोल मोमेंट जो होता है बेंजीन का वो जीरो होता है, क्योंकि बेंजीन में एवरी डेल्टा प्लस जो होता है वो डेल्टा माइनस से न्यूट्रलाइज हो जाता है, जिसके कारण वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है इसका। इसीलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि chemical potential decreases with increase of temperature and decrease of pressure. तो केमिकल पोटेंशियल जो होता है डिक्रीज होता है इंक्रीज टेम्परेचर के इंक्रीज करने पर और प्रेशर को डिक्रीज करने पर। क्यों होता है उसके रीजन को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए chemical potential decreases with increases of temperature and increases with decrease of pressure, it is described by Gibbs free energy equation. तो ये जो डिस्क्राइब कर सकते हैं इसको हम गिब्स फ्री एनर्जी इक्वेशन के द्वारा। तो देखिए by definition of free energy G बराबर H minus T del T S हो जाएगा। तो जहाँ जी बराबर होता है ई प्लस पी भी होता है, है ना, एच बराबर सॉरी ई एच बराबर ई प्लस पी भी होता है, यहाँ साइड में लिख दिए हुए हैं एच बराबर ई प्लस पी भी, तो जी बराबर हो जाएगा E plus P V minus T S हो जाएगा, राइट। अब डिफ्रेंशिएशन कर देंगे, डिफ्रेंशिएशन ऑफ एवरी रिएक्शन, तो हो जाएगा D G equal to D E plus P D V plus V D P plus minus T D S minus S D T हो जाएगा, राइट। अब हम लोग जानते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से, तो डी जी बराबर हो जाएगा टी डी एस, डी बराबर टी डी एस होता है, तो यही है T D S plus P D V plus V D P minus T D S minus S D T. और टी डी एस यहाँ प्लस माइनस कैंसिल हो जाएगा एट कांस्टेंट प्रेशर पर, तो इनिशियल स्टेट में हो जाएगा डी जी बराबर D G one is equal to minus S one D T, क्योंकि एट इनिशियल पर हम लोग वन मान लेते हैं और फाइनल पर टू मान लेंगे, राइट। तो डी जी वन बराबर हो जाएगा minus S one D T, इसको इक्वेशन वन मान लेंगे। At final D G two equal to हो जाएगा minus S two D T हो जाएगा, इसको इक्वेशन टू मान लेंगे। और डी जी टू को माइनस कर देंगे डी जी वन में, तो इधर हो जाएगा minus S two D S two D T minus minus S one D T हो जाएगा। तो यहाँ डी डेल जी, यानी दो चीज़ को घटाते तो डेल, डेल्टा लिखते हैं ना, तो वही यहाँ D del G equal to minus S del S D T हो जाएगा, राइट। तो डेल एस इक्वल टू हो जाएगा D del G by D T हो जाएगा, राइट। इसको इक्वेशन थ्री मान लेंगे। एट कांस्टेंट प्रेशर पर है, इसीलिए कांस्टेंट प्रेशर यहाँ लिख दिए हैं, राइट। हेंस अब आगे देखिए, hence chemical potential, hence chemical potential decreases by increases of temperature. Thermodynamics expression for change in free energy ये हो जाएगा G del G equal to del H minus T del S हो जाएगा from equation one, from equation three जो है वो डी डी डेल जी बराबर हो जाएगा del H plus T into D del G by D T at constant pressure, right. तो hence chemical potential increases by increase of pressure. तो यदि आपको अच्छा लग रहा है, आपको लग रहा है कि ये वैल्यूएबल कंटेंट हमें मिल रहा है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स ग्रुप पे शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि आपके एक प्रयास से बहुत सारे ज़रूरतमंद लोगों का, यकीन मानिए आपके एक छोटा सा प्रयास बहुत सारे लोगों के लाइफ में बहुत सारे चेंजिंग ला सकता है। और आप अपने लेवल से कीजिए, हम अपने लेवल से कर ही रहे हैं। सो, यदि आप देख रहे हैं तो आपका भी एक फ़र्ज बनता है कि आप भी शेयर कर दें और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और आगे कौन सी वीडियो आना चाहिए, कौन सा क्वेश्चन बैंक बनना चाहिए, और अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ताकि आपका एक कमेंट जो है हम हमको वीडियो बनाने पर मजबूर कर देता है। और आपका ये कमेंट के ही मदद से ही हम लोग अभी वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि आप लोगों बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था। सो यदि देखिए यहाँ अगला क्वेश्चन है, entropy of activation is related with pre exponential factor of reaction. कहता है एंट्रोपी ऑफ एक्टिवेशन is वह रिलेटेड होता है प्री, प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर पर, तो वो कैसे होता है उसको डिस्क्राइब करना है, है ना। तो ये देखिए हम आपको सिंपली अभी बता रहे हैं कि सिर्फ अभी हम आपको क्वेश्चन का आंसर प्रोवाइड कर रहे हैं, ना कि आपको हम ट्यूटोरियल पूरा दे रहे हैं, राइट। सो सिर्फ आपको अभी क्वेश्चन का आंसर पर फोकस कीजिए, क्योंकि आपका एग्जाम का बहुत कम दिन है, राइट। तो यह देखिए, two reaction of some order have equal pre-exponential factor but their activation energy, uh, energy differ. Entropy of activation, entropy of a reaction is one of the two parameters which are typically obtained from the temperature dependence of reaction. The standard entropy of activation is some symbolized and equal to the change in entropy when the reactant change from their initial state to the activated complex. It determines the pre-exponential factor of Arrhenius equation for temperature dependence on the reaction, right. तो यही है, इसको हम लोग डिस्क्राइब कर दिए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक का एफ है। यदि आप chemistry wizard चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Chemistry wizard चैनल ही वही चैनल है, एकलौता चैनल है जिसपे chemistry honours Lnmu का डिटेल्स में क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड करवाया जाता है। सो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ही कर लें और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। कमेंट, आपका एक कमेंट हमें वीडियो बनाने पर मजबूर कर देता है। मैं बार-बार बोल रहा हूँ इस बात को, इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको सबकॉन्शियसली माइंड में यह पैट कर जाए, है ना। देखिए यहाँ rotational spectra of diatomic molecule are nearly equispaced. तो रोटेशनल स्पेक्ट्रा जो है डायटोमिक मॉलिक्यूल का वो इक्विस्पेस्ड होता है, यानी कि उसके बीच ये डिस्टेंस सेम रहता है। वो क्यों होता है उसके रीजन को जानने की कोशिश करेंगे तो उसका एक क्वेश्चन लंबा होता है, उसको हम क्वेश्चन को हम देखेंगे। तो यह देखिए यहाँ the radiation energy absorbed in the radiation energy absorbed in IR region because, uh, because sorry region brings about the simultaneous change in the rotational and vibrational energy of the molecule. कहता है रेडिएशन एनर्जी एब्जॉर्ब होता है ना आईआर रीजन में, तो वह चेंजिंग लाता है, वह, अ, rotational and vibrational energy of molecule जो होता है वह दोनों में चेंजिंग लाता है एक साथ, है ना, वही कर रहा है। तो this is, this is observed in the fine structure rotation band. This is combination, this combined spectrum is called.
Is called vibrational rotational spectrum, right. तो यही है देखिए वाइब्रेशनल रोटेशनल स्पेक्ट्रम जो है, यही देखिए यह रोटेशनल स्पेक्ट्रम है जो एनर्जी लेवल को दर्शाता है, ये इंटरनेशनल डायटोमिक है, ये वाइब्रेशनल एनर्जी को दर्शाता है नीचे वाला जो है, सो राइट। तो ये देखिए ई टोटल, टोटल एनर्जी हो जाए, एनर्जी बराबर इक्वल टू हो जाएगा E vibrational minus E rotational, इसको इक्वेशन 1 मान लेंगे। यदि देखिए, देखिए अभी आपको आवाज़ का फ्लो कम ज़्यादा लो हाई हो सकता है क्योंकि अभी इक्विपमेंट नहीं है, इसी वजह से इक्विपमेंट की, इक्विपमेंट की कमी से ऐसा हो रहा है और मैं इसको इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा हूँ और बहुत जल्दी आपको अच्छा कंटेंट उपलब्ध हो जाएगा। सो don't worry, आप सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि आपका एक शेयर बहुत ज़रूरतमंद लोगों का नैया पार कर सकता है। तो ये देखिए इसको इक्वेशन 1 मान लिए और energy in the terms of wave number, wave number के टर्म में रखेंगे तो हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपको, वेव, वेव एनर्जी के फॉर्म में, एनर्जी वेव नंबर के फॉर्म में लिखेंगे तो ये हो जाएगा आपको, तो इसको हम लोग क्या कर देंगे, इसको इस इक्वेशन के फॉर्म में लिख देंगे, जहां ये जो इक्वेशन जो है, इस, इस इक्वेशन, इस इक्वेशन को हम लोग फोटोन, फोटोन जे भी लिख देंगे। तो ये फोटोन के ऊपर बार लगा हुआ है, photon J plus photon V और सी एम इनवर्स, इसको इक्वेशन 1 2 मान लेंगे, राइट। अब हम जानते हैं, अब हम जानते हैं and we know that, we know that energy in terms of wave number for rotational level, the energy of rotation is quantized and given by, हो जाएगा ये जे है रोटेशनल क्वांटम नंबर जो है ये है, और ये इक्वेशन इक्वल टू हो जाएगा photon J equal to B J into J plus one, इसको इक्वेशन 3 मान लेंगे, जहां जे जो है रोटेशनल क्वांटम नंबर है और बी जो रोटेशनल कांस्टेंट है। बी का वैल्यू जो होता है H by eight pi square I C होता है, है ना। Apply selection rule, selection rule हम लोग अप्लाई कर देते हैं तो del V equal to plus minus one होता है, राइट। और तो जेल बराबर भी प्लस माइनस वन हो जाएगा। For rotational level transition of molecule from J dash equal to J dash J हो जाएगा, तो हो जाएगा del, del photon is equal to हो जाएगा फोटोन जे वन भी बराबर V equal to one minus photon के ऊपर बार J double dash V equal to zero, right. तो ये नियरली इक्विस्पेस्ड है, तो hence rotational spectra of diatomic molecular nearly equispaced. So ये देखिए वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, इसके कारण हम वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। या आपको क्या इसका अगला और क्वेश्चन चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिए। और thank for watching chemistry wizard is always with you.